बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स आज हम जो है अपनी fluiddynamics चैप्टर नंबर सिक्स की जो Bernoulli's equation की एक application है Torricelli's Theorem, आज हम उसको डिस्कस करेंगे और अ, उसकी derivation करेंगे, ठीक है। नाउ स्टूडेंट्स अगर हम अपने Torricelli's Theorem की बात करें जो कि Bernoulli equation की application है, तो सिंपल इसके लिए हम क्या करते हैं कि हमारे पास एक सिलेंडर है, ठीक है, जिसका अ, एक एरिया जो है वो कुछ इस तरह मार्क हो रहा है, ठीक है, जैसे आप कर्सर जहाँ पर मेरा मौजूद है देख रहे हैं, ठीक है। तो एक, एक सिलेंडर है जिसके अंदर कुछ लिक्विड यानी कोई फ्लूइड जो है वो फिल हुआ हुआ है। अच्छा, अब अगर हम देखें तो इसके एक साइड पर नीचे की तरफ एक टैप कनेक्टेड है जिससे वाटर बाहर की तरफ मूव करेगा और हम इस बाहर मूव करने वाले वाटर की वेलोसिटी को स्टडी करेंगे और फाइंड करेंगे। इसको मैंने रेड से इधर हाईलाइट किया, ठीक है, जो हमें फाइंड करना है। अच्छा, अगर हम देखें तो यहाँ पर कुछ बेसिक पैरामीटर्स हैं इस टैंक के अंदर या इस सिलेंडर के अंदर जो हमारे पास लिक्विड या फ्लूइड है, ठीक है, उसकी जो हाइट है वो है एच वन, ठीक है। ये जो टैप हमने यहाँ कनेक्ट किया हुआ है इसकी जो हाइट है वो है एच टू। अगर हम एच वन में से एच टू को माइनस कर दें तो जो इसकी हाइट आती है वो एच हो जाएगी, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पर ये जो हमारे पास एरिया है आ, हमारे इस सिलेंडर में मौजूद फ्लूइड का, ठीक है, इस वक्त इसके इस वाले एरिया पर जो प्रेशर एक्ट कर रहा है वो है पी वन, और यहाँ पर फ्लूइड की वेलोसिटी जो होगी वो अप्रोक्सीमेटली जीरो होगी क्योंकि एरिया बहुत ज्यादा है, ठीक है, और यहाँ पर जो दूसरी साइड है वहां पर एरिया बहुत कम है, ठीक है। तो according to equation of continuity हम ये देखेंगे कि जो एरिया हमारे पास जब एरिया ग्रेटर होता है तो वेलोसिटी जो है वो स्मॉल होती है। तो यहाँ पर एरिया बहुत ज्यादा है जिसकी वजह से वेलोसिटी जो है वो बहुत कम होगी, और ये बहुत कम कितनी होगी, अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू जीरो। ना जो इसकी दूसरी वाली साइड है जहां पर टैप, टैप कनेक्टेड है, वहां पर जो प्रेशर है वो है पी टू, ठीक है, और यहाँ पर जो वेलोसिटी होगी उसको हम we one represent करें और इसको फिर we symbol से हाईलाइट करेंगे जो कि हमें ड्राइव करना है, फाइंड करना है। नाउ अब अगर सिंपल Bernoulli's equation हम देखें तो बर्नौली equation हमारे पास होती है P one plus half rho V one square plus rho G H one, ठीक है, is equal to P two plus half rho V two square plus rho G H two, ठीक है। ये हमारे पास बर्नौली equation है। अब यहाँ पर इस फिगर के अकॉर्डिंग जो पैरामीटर्स हैं हम उनको जरा अपनी आ, जो Bernoulli's equation है उसके अंदर पुट करते हैं, ठीक है। तो हमारे पास जो P1 है उसको हम रिप्लेस कर रहे हैं P से, क्योंकि यहाँ पर जो प्रेशर होगा, एटमॉस्फेरिक प्रेशर होगा which is equal to P, तो P1 हम P से रिप्लेस करते हैं, ठीक है। बिल्कुल इसी तरह जो P2 होगा हमारे पास, इसकी जो आ, हमारे पास दूसरी साइड है जहाँ टैप कनेक्टेड है वहाँ पर भी प्रेशर जो होगा वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर P होगा, तो इसीलिए हम P1 और P2 को कांस्टेंट यानी इक्वल कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि एटमॉस्फेरिक प्रेशर P इनके ऊपर सपोज एक्ट कर रहा है। नाउ तो P2 को भी हम P से रिप्लेस कर देते हैं। अच्छा, इसके अलावा जो बाकी पैरामीटर हैं P प्लस हाफ ये रो एज इट इज आ गया, और जो V1 है हमने यहाँ पे देखा कि हमारे पास ये एरिया ग्रेटर होगा जिसकी वजह से वेलोसिटी अप्रोक्सीमेटली जीरो के इक्वल होगी, तो V1 की जगह हम जीरो पुट करते हैं प्लस रो जी एच वन आ जाएगा, ठीक है, is equal to P two हमारे पास ये इक्वल होगा P के, क्योंकि एटमॉस्फेरिक प्रेशर है दोनों तरफ, P1 और P2 दोनों P के इक्वल है। अच्छा, फिर उसके बाद आ जाएगा half plus half rho V two, इसको हम uh, V से रिप्लेस कर रहे हैं, ठीक है, जो कि हमारा रिक्वायर्ड है। नाउ ये रेड से हाईलाइट हो रहा है, ठीक है, V square plus rho G H two. Now अब सिंपल अगर हम यहाँ पर देखें तो हमारे पास जो equation है वो कुछ इस तरह फॉर्म हो जाएगी, P एज इट इज आ गया, ये वैल्यू जीरो से मल्टीप्लाई हो रही थी तो ये equation में वैल्यू खत्म हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, और उसके बाद बचा हुआ है रो जी एच वन, ठीक है, उसके बाद equal P as it is आ गया, फिर उसके बाद हाफ रो वी स्क्वायर, ये जो वी स्क्वायर है अब हमने इसको रेड से हाईलाइट कर दिया जो कि हमारा रिक्वायर्ड है, फिर उसके बाद प्लस रो जी एच टू, ठीक है। अब अगर हम देखें तो हमारा P और P कैंसिल हो गया, जब P P कैंसिल हो जाएगा तो equation आ जाएगी rho G H one is equal to half rho V square, ठीक है, plus G rho G H two. अब हम क्या करते हैं कि अपने रो जी एच टू को equation के दूसरी साइड मूव कर देते हैं, ठीक है, तो हमारे पास equation बन जाएगी rho G H one minus rho G H two is equal to half rho V square. अब सिंपल हम ये करते हैं कि अपनी equation को अगर देखें तो यहाँ पर रो जी एच वन में से रो जी एच टू में से रो जी कॉमन आ रहा है, ठीक है, तो यहाँ से इसको कॉमन करके लिख ले, लिख लेते हैं, तो रो जी कॉमन आ गया तो ब्रैकेट में हमारे पास वैल्यू आ जाएगी एच वन, ये रहा माइनस एच टू, ठीक है। अच्छा, बाकी half rho V square as it is लिखा हुआ है। अब हम क्या करते हैं कि अपना ये जो equation में टू है इसको दूसरी साइड पर मूव करते हैं। बिल्कुल इसी तरीके से अगर हम देखें तो हमारे पास ये जो रो है रो से कैंसिल हो रहा है, ठीक है, और कैंसिलेशन के बाद हमारे पास वैल्यू को चाहिए V square is equal to two G H one minus H two, ठीक है। अच्छा, अब हम यहाँ पर स्क्वायर है v के ऊपर तो रूट ले लेते हैं दोनों तरफ, तो v is equal to under root two G H one minus H two, ठीक है। अब इसके साथ अगर इसी equation को हम H one minus H two को अगर h के इक्वेट कर दें, ठीक है, h के इक्वल कर दें, तो यही equation which is final equation ये हमारे पास बन जाएगी v is equal to under root two G H, ठीक है। नाउ इसके अकॉर्डिंग हम सिंपल एक टर्म को डिफाइन कर सकते हैं, और ये जो वेलोसिटी है हमारे पास ये डिफाइन हो रही है कुछ इस तरह कि The speed of efflux, ये जो वाटर होता है जो किसी भी पैरेलल लाइंस ऑफ वाटर का किसी भी सरफेस से पास होना, इसको हम ई फ्लक्स का नाम देते हैं, ठीक है। तो पैरेलल लाइंस ऑफ फोर्सेस जो किसी भी सरफेस से पास हो रही होती हैं, किसी भी जगह से गुजर रही होती हैं, तो वो ई फ्लक्स कहलाती हैं, ठीक है। नाउ तो ये स्टेटमेंट हम कुछ यूँ रिप्रेजेंट कर पाएँगे, दी स्पीड ऑफ ई फ्लक्स, जो वाटर फ्लो कर रहा है ना, इसको ई फ्लक्स बोल रहे हैं। The speed of efflux is equal to the speed gain by the fluid while falling through, uh, height h under the action of gravity, ठीक है। नाउ तो सिंपल सी एक equation है जो Torricelli's Theorem में हम ड्राइव करते हैं और ये equation v is equal to under root two g h के इक्वल आ रही है। Now thank you so much students, अल्लाह हाफिज।